Hello friends, welcome to SFT India Suryanshi finance trading academy में आप लोग को स्वागत है। दोस्तों, जो भी लेवल आज Nifty और Bank Nifty का वीकली एक्सपायरी के अंदर दिया गया था, आप लोग देखा एक अच्छा दिशा के अंदर अच्छा प्रॉफिट के साथ काम हुआ। और हम लोग यहाँ पे एनालिसिस करेंगे कमिंग एक्सपायरी यानी 19th नवंबर का जो Expire कॉन्ट्रैक्ट है, कल उसका पहला दिन है। कल 13th November Friday के अंदर कौन सा लेवल और कौन सा रणनीति के साथ ट्रेड होगा उसके ऊपर हम लोग ब्रीफली एनालिसिस करेंगे। फ्रेंड्स, चलिए एक बार देखते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल के अंदर कौन सा लेवल दिया गया था और कैसा काम हुआ। अगर आप लोग को ये टेलीग्राम चैनल के अंदर ज्वाइन करना है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक है, आप ज्वाइन करिए। फ्री में अपना लेवल आपको मिल ही जाएगा, हर रोज तीन चार ट्रेड आपको ऐसे ही मिल जाएगा। अगर हमारा जो लेवल के अंदर आपको सीखना चाहते हो हमारा लेवल का, कोई you curve क्या होता है, Nifty Bank Nifty का कैसा रणनीति रहेगा, और ये जो जैसे कि हमको क्या सर फ्यूचर में कैसा ट्रेड करना है, ऑप्शन राइटिंग के बारे में कैसे जानने के लिए, तो आपको मेरा जो कोर्स है एकदम बेहतरीन ऑफर के साथ आपको आप पास आ रहा है one thousand nine hundred ninety nine, twenty thousand का कोर्स को एक हजार नौ सौ उनसठ रुपया में आप लोग के पास लेके आ रहा हूँ। थ्री बैच ऑलरेडी कंप्लीटेड है और दो दिन बाकी है बुक करने का। अगर आप लोग को बुक करना है तो कर लीजिए, सीट लिमिटेड है। पंद्रह नवंबर के बाद ये एक फिर ये बंद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स थ्री बैच हो गया, अगर आप बुक करते हो तो फोर्थ बैच में आपको एंट्री मिलेगा। तो हरी अप दोस्त, बुक कर लीजिए, आपको ये ऑफर का भरपूर मजा लीजिए। चलिए दोस्त, हम लोग देख लेते हैं आज कौन सा लेवल के अंदर कैसा ट्रेड हुआ। मैं मेरा फ्री टेलीग्राम चैनल के अंदर ले चलता हूँ। यहाँ पे आप टेलीग्राम चैनल देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए नौ बजकर तेईस मिनट में मैं एस्कॉट को बाय करने के लिए दिया था। देखिए दोस्त, नौ बजकर तेईस मिनट में एस्कॉट को बाय करने के लिए दिया था और थोड़ा रिट्रेसमेंट के अंदर अदानी एंटरप्राइज को बाय करने के लिए दिया था। तीसरा सीमेंस के अंदर बाय करने के लिए दिया था और Nifty में एक छोटा सा you curve का ट्रेडिंग करने के लिए दिए। चार लेवल दिया था। पहला था एस्कॉर्ट्स। आप यहाँ पे अगर चार्ट को देखोगे, मैं पहले एस्कॉर्ट के पास ले चलता हूँ। देखिए ये जो मोमेंटम था एस्कॉर्ट का, हम लोग नौ बजकर तेईस मिनट में इसको पकड़ा था। यहाँ पे आप देख सकते हो नौ बजकर तेईस मिनट के अंदर एस्कॉर्ट का, देखिए नाइन बजकर तेईस मिनट है, तो एस्कॉर्ट का एक भरपूर आप लोग को रैली देखने को मिला और ये रैली को हम लोग फुल पकड़ा। उसके बाद अदानी एंटरप्राइज था, यहाँ पे अदानी एंटरप्राइज का रैली था, क्योंकि आज को आपको तो पता है मार्केट नेगेटिव सेंटीमेंट में ओपन हुआ था। ये नेगेटिव सेंटीमेंट के अंदर हम लोग पॉजिटिव डायरेक्शन ढूंढ के और पॉजिटिव ट्रेड किया। तो उसके बाद कौन सा ट्रेड था, अदानी एंटरप्राइज हो गया, एस्कॉर्ट्स हो गया, सीमेंस। देखिए सीमेंस में एक बेहतरीन पीक आया है, यहाँ पे आप सीमेंस देख सकते हो। सीमेंस में देखिए कितना बड़ा मोमेंटम सीमेंस के अंदर आया है। थोड़ा कंसोलिडेटेड हुआ, फिर कंसोलिडेटेड के बाद एक अच्छा पीक सीमेंस यहां से आप लोग को देखने को मिला। तो फ्रेंड्स आपको अगर ये लेवल के अंदर काम करना चाहते हो और हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल के अंदर ज्वाइन कर लीजिए। ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे लिंक दिया गया है, आप उसके अंदर ज्वाइन करिए, ये वीडियो का और ये लेवल का भरपूर मजा लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग Nifty का कौन सा रणनीति हम लोग दिए थे और आज कैसा काम हुआ उसको देखेंगे। अगर मैं आपको Nifty के अंदर ले चलता हूं, आप यहाँ पे देखिए Nifty, Nifty में देखिए ये जो यू कर्व, यहाँ पे देखिए यू कर्व बनाया था। आप ये डायग्राम को देखिए, यहाँ पे Nifty ने एक छोटा सा यू कर्व बनाया। आप Nifty को यू कर्व यहाँ पे देख सकते हो, छोटा सा यू कर्व। आज एक्सपायरी था Nifty का, तो एक छोटा सा यू कर्व बनाने के बाद एक छोटा सा पीक गया है। तो मैं मेरा टेलीग्राम चैनल के अंदर Nifty को बाय करने के लिए दिया था। जब Nifty को बाय करने के लिए दिया था 12,700 का कॉल दिया था, जहां पे उसका प्राइस था थर्टी थ्री रुपीज और ये हाई मारा था फोर्टी फाइव, थर्टी थ्री से फोर्टी फाइव यानी करीबन पाँच ये बारह रुपया। तो बारह रुपया का पीक मतलब कि वन, अगर कोई एक ही कॉल लेगा तो उसको थाउजेंड रुपीज का मुनाफा डेफिनेटली मिलता होगा। जो बंदे ने ट्रेड किया है डेफिनेटली एक छोटा मोमेंटम Nifty में उसको देखने को मिलेगा। और Bank Nifty देखिए यहाँ पे बोला था कि अगर यू कर्व बनता है तो आप बाय करिए, तो यू कर्व के नीचे माल ने डायरेक्ट ओपन हुआ रेड सिग्नल के साथ। तो यहाँ पे ब्रेकआउट स्ट्रैटेजी आप यूज कर सकते हो। जो बंदा ब्रेकआउट स्ट्रैटेजी के बारे में पता है, देखिए टारगेट एकदम पूरा आके हिट हो गया। तो फ्रेंड्स ये Nifty Bank Nifty का रणनीति को जानने के लिए और आप लोग को उसका हर लेवल के ऊपर कैसे काम होगा जानने के लिए, तो आप मेरा फ्री लर्निंग जो एजुकेशन से जो जहाँ पे मैं आपको डिस्काउंट में दे रहा हूँ नाइन्टी परसेंट, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग चलते हैं कल का मार्केट यानी Friday में कौन सा लेवल होगा, कौन सा रणनीति रहेगा Nifty Bank Nifty के ऊपर, उसको भी ब्रीफली देखेंगे। का एनालिसिस करते हैं कल का मार्केट के लिए कौन सा रणनीति रहेगा उसके ऊपर ब्रीफली देखते हैं। देखिए अगर open interest point of view में मैं देखता हूं बारह हजार सात सौ के लेवल में ओपन इंटरेस्ट भरपूर पड़ा हुआ है। मेरे को उम्मीद है कि बारह हजार सात सौ को फिर से एक बार क्रॉस करना डिफिकल्ट हो जाएगा।
तो ग्लोबल मार्केट का सेंटीमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। तो 12,700 12,600 के बीच में ज़्यादातर की ओपन इंटरेस्ट है। अगर हम लोग ग्लोबल मार्केट देखते हैं, अगर पॉजिटिव व्यू आता है तो मार्केट पॉजिटिव रहेगा, अगर नेगेटिव व्यू आता है नेगेटिव रहेगा। तो यहाँ पे सेलिंग का मैं आप लोगों को बोला था कि दिवाली तक मार्केट ऑलवेज हर साल एक पॉजिटिव मोड में चलता है। दिवाली के बाद मार्केट में एक नेगेटिव मतलब ये कि पुल बैक मारना शुरू होता है, हर साल आप देखोगे। तो दोस्त अगर इसी दिवाली पॉइंट ऑफ व्यू को देखेंगे तो मार्केट में एक डाउनफॉल, कंसोलिडेटेड के डाउनफॉल होने का सिनारियो बना चुका है। मगर ग्लोबल मार्केट, स्टिमुलस पैकेज, ये सब का उलझन को देख के हम लोग को अपवर्ड भी सोच सकते हैं। मगर चलिए what ever chart हमको प्रोवाइड करता है हम लोग उसी का बेस में चलेंगे। तो हम लोग चार्ट को अगर एनालिसिस करेंगे, यहाँ पे देखिए ज्यादातर की 12,700 में ओपन इंटरेस्ट है। मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूं कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। अगर हम लोग कल सेल साइड में बैठने के लिए कोशिश करेंगे तो मार्केट एक बार ओपन होगा 12,720 के पास। अगर मार्केट 12,720 के पास ओपन होता है तो आपको एक यू कर्व ट्रेडिंग देखने को मिलेगा। मार, मार्केट 12,720 के अंदर जाके फिर एक बार रिटर्न आएगा, यानी 12,720 के नीचे अगर मार्केट एक बार आता है तो आपको यहाँ पे एक सेल अपॉर्चुनिटी मिलेगा। सेल अपॉर्चुनिटी आप यहाँ से बढ़ सकते हो। Clear my friends? और मार्केट ने एक बार इसी लेवल को टेस्ट करने के लिए कोशिश करेगा, क्योंकि 12,600 में ओपन इंटरेस्ट भी पुट साइड में पड़ा हुआ है। 12,600 को तोड़ने के लिए मार्केट कभी भी नहीं चाहेगा, क्योंकि ज्यादातर पुट साइड में मार्केट में ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। तो क्या होगा अगर ये 12,000 मार्केट ने 12,700 के ऊपर ओपन होता है, एक बार नीचे की तरफ आता है, आप यहाँ पे सेल करिए। मार्केट ने एक बार यहाँ पे आपको थोड़ा भूल भुलैया में डालेगा, यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेटेड रेंज करेगा, करके मार्केट ने इसको ब्रेक करने के लिए, माने 12,640 को ब्रेक करने के लिए नीचे की तरफ कोशिश करेगा। ये भी हो सकता है मार्केट डायरेक्ट 12,640 के नीचे एक बार ओपन हो जाए। व्हाटएवर, आपको मार्केट 12,720 के ऊपर ओपन हो के यू कर्व बनाता है तो आप सेल साइड में बैठिए, तो 12,600 के नीचे आपको मिलता है, डेफिनेटली आप सेल साइड में बैठिए तो मार्केट ने एक नीचे की तरफ 12,475 तक आने के लिए कोशिश करेगा। तो ये दोनों सेल का लेवल आपको मिल गया 12,720 के पास यू कर्व, नहीं तो मार्केट गैप डाउन होता तो 12,640 के नीचे 15 मिनट रुक जाता है। ये दोनों के बीच में आप लोग अपना सेलिंग पोजीशन खड़ा कर लीजिए, नीचे की तरफ मार्केट आने के लिए कोशिश करेगा। हो गया दोस्त। बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको कहां से मिलेगा? बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए आपको एक बार बारह हजार सात सौ पंच, twelve thousand seven hundred seventy five के ऊपर मार्केट ने 10 से 15 मिनट रुकना चाहिए।
अगर 12,775 के ऊपर मार्केट दे 10 से 15 मिनट रुकता है, ऊपर को 100 पॉइंट आपके लिए उम्मीद जग सकता है। तो नीचे की तरफ अगर मार्केट ने गैप डाउन, बड़ा गैप डाउन होता है या मार्केट ने बारह हजार twelve thousand four hundred seventy five को टच करता है, फिर ये कि यू कर्व का ट्रेडिंग में आप बाइंग साइड में बैठ सकते हो। दो लेवल दे दिया आपको बाइंग साइड करने के लिए। तो मार्केट ने जहां पे है 12,720 और 12,640 का लेवल सबसे बेहतरीन लेवल है शॉर्ट मारने के लिए। तो फ्रेंड्स ये दोनों लेवल को फोकस दीजिए, ये बड़ा वाला ऊपर वाला लेवल और नीचे वाला लेवल बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए। देखिए ये लेवल को क्रॉस करेगा तब तो जाके बाइंग होगा। तो आप इसको, ये दो रेड कलर जो लेवल दिया है उसको फोकस दीजिए, शॉर्ट साइड में बैठने के लिए कोशिश करिए। मगर ज्यादा पॉजिटिव हो जाता है ग्लोबल मार्केट तो बारह हजार सात सौ, twelve thousand seven hundred seventy five के ऊपर you can go for buying. Clear my friends. Nifty अगर मैं चलता हूं, Nifty में अगर Nifty में आप लोग एनालिसिस करता हूं Nifty में, तो ये 28,300 में ज्यादातर की ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। क्लियर माय फ्रेंड्स, मेरा उम्मीद है Nifty में इतना बड़ा मोमेंटम क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो Nifty में दो लेवल है आपके लिए सेलिंग करने के लिए, बेहतरीन लेवल होगा कि Bank Nifty थोड़ा गैप अप होगा, यानी 28,700 के पास भी ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, तो यहाँ पे एक यू कर्व मिलता है आपको। तो Bank Nifty में एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपको आएगा 28,700 के पास, यहाँ पे एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी आएगा। अदरवाइज आपको मार्केट अगर गैप डाउन होता है, यानी एटीन ट्वेंटी एट थाउजेंड, ये जो लो मारेगा 28,000 के नीचे आपको अगर मिलता है तो आप ये दोनों लेवल के अंदर सेल कर सकते हो। बाइंग अपॉर्चुनिटी, ऐसा कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं है, 27,600 के पास है। ये दोनों लेवल आपको सेलिंग साइड करने के लिए मैं आपको Nifty और Bank Nifty में दे दिया। Nifty का सेलिंग साइड 28,700 में यू कर्व होना चाहिए और 28,000 के नीचे मार्केट ओपन होना चाहिए, 15 मिनट रुकना चाहिए। Nifty का भी तो आप लोग को दे दिया twenty, twelve thousand seven hundred twenty के पास यू कर्व, 12,640 के नीचे आपको 15 मिनट रुकना चाहिए। दोनों में आप सेलिंग साइड में कल का मार्केट के लिए बैठ सकते हो। बाइंग का जो लेवल दिया है उसके अंदर अपॉर्चुनिटी ढूंढिए। अगर ग्लोबल मार्केट ज्यादा पॉजिटिव होता है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी आएगा, अदरवाइज बाइंग अपॉर्चुनिटी आने का कोई कोशिश, अ, मतलब कि मार्केट कोशिश नहीं करेगा ऊपर जाने के लिए, क्योंकि कल एक दिन है, परसों दिवाली है, आपको पता है दिवाली के बाद मुहूर्त, मुहूर्त ट्रेडिंग के बाद मार्केट ने एक डाउनफॉल देता है, क्योंकि जो रैली पकड़ा है ना, चाहे 300 400 पॉइंट 500 पॉइंट नीचे की तरफ आने के लिए कोशिश करेगा। यही है प्रेडिक्शन। मगर मार्केट क्या करेगा, मार्केट अपना दिशा में है, हम लोग का प्रेडिक्शन अपना दिशा में है। जो लेवल है उसके ऊपर आप ट्रेड करिए और मजा में रहिए, पैसा कमाइए। अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो प्लीज मेरा जो ऑफर चल रहा है 1999 में ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूं आप लोग को ये ऑफर के साथ भरपूर फायदा ही फायदा होगा। जो भी आप लोग यहाँ पे दोगे उसका टेन एक्स आपको ट्रेड करके मेरा जो जो लेवल रहेगा उसके अंदर भी आप कमा सकते हो। चलिए दोस्त, विदाई लेने से पहले छोटा सा disclaimer, this is education and information purpose only. Before taking trade please take advice your financial advisor. Advancely happy Diwali दोस्त, टेक केयर दोस्त, बाय बाय। आपका घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए।